हेलो दोस्तों, तो कैसे हो? हम बात करने वाले हैं how to prepare for NEET from class ninth. कि अगर आप क्लास नाइन्थ में हो और आपका सपना है, आपका ड्रीम है कि आपको एक डॉक्टर बनना है, आपको NEET एग्ज़ाम देना पड़ेगा, उसको क्लियर करना पड़ेगा। तो आज हम बात करेंगे कि आपको क्लास नाइन्थ से ऐसी क्या बातों का ख्याल रखना है ताकि आप आगे चल के NEET क्लियर कर पाओ और एक डॉक्टर बन पाओ। और बात करेंगे उन चीज़ों के बारे में जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए और एक डॉक्टर बनने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं हम पहले पॉइंट से, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है focus on your school syllabus. हम NEET की बात कर रहे हैं तो NEET आप क्लास ट्वेल्थ के बाद ही देने वाले हैं, लेकिन अभी क्या करना है आपको, अभी उस NEET preparation के लिए आपको अपने स्कूल सिलेबस पर अच्छे से ध्यान देना है, क्योंकि जो क्लास नाइन्थ की फिजिक्स Chemistry BIOLOGY है वो कनेक्टेड है क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ की फिजिक्स Chemistry BIOLOGY से। तो अगर आप अभी से ही पढ़ते हुए चलोगे तो आपकी बेस, आपका जो फाउंडेशन है काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगी, और जब फाउंडेशन स्ट्रांग होती है तो आप कोई भी कॉन्सेप्ट को ईजिली समझ सकते हो और आराम से इसको कर भी सकते हो। तो अभी से अगर आप इन subjects पर फोकस करोगे तो आपको ये इजी लगने लगेंगे और क्लास इलेवन ट्वेल्थ में इजी लगेंगे, तो अच्छे से पढ़ोगे और इजीली क्रैक भी कर पाओगे एग्जाम। ठीक, तो पहली चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप फिजिक्स Chemistry BIOLOGY पर आपको खासकर ध्यान देना है, और साथ में आपके लिए मैथ्स भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो फिजिक्स में आती है। ठीक है, बट क्लास नाइन्थ में आपकी जो एक ही बुक है वो है साइंस की, और उस साइंस की बुक के अंदर ही फिजिक्स Chemistry मैथ्स इंक्लूडेड है। तो आप ध्यान देंगे कि आपको पूरी की पूरी साइंस की बुक करनी है, अच्छे से करनी है और सारे कॉन्सेप्ट को, सारे क्वेश्चन आंसर को क्लियर करते हुए चलना है। उसके बाद बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, सेट अ डेली गोल। क्योंकि आप NEET क्लास ट्वेल्थ के बाद ही दोगे तो आपके पास अभी अप्रॉक्सीमेटली फोर इयर्स NEET देने के लिए। तो अभी आपको मोटिवेशन के लिए क्या करना है, आपको डेली गोल डिसाइड करने हैं जो डॉक्टर बनने की जर्नी में काफ़ी हेल्प करेगा। जैसे कि आप गोल डिसाइड कर सकते हो कि आपको अपने यूनिट टेस्ट में अच्छे से मार्क्स लेकर आने हैं, अच्छा परफॉर्म करना है, हाईएस्ट मार्क्स लाने हैं इन द क्लास. उसके बाद जब यूनिट टेस्ट हो जाए तो आपका गोल होना चाहिए कि आपके हाफ ईयरली में आपके सबसे अच्छे मार्क्स हों, और जब हाफ ईयरली भी आपके हो जाएं तो आपका गोल होना चाहिए कि क्लास नाइन्थ के फाइनल एग्जाम में आप काफ़ी अच्छा स्कोर करो। तो ऐसे छोटे-छोटे गोल बनाकर आप जब उनको अचीव करते जाओगे तो आपकी हैबिट बन जाएगी गोल अचीव करने की, और ऐसे ही क्लास नाइन्थ में, क्लास टेंथ में, क्लास इलेवेंथ में अच्छा स्कोर करोगे और अच्छा स्कोर करने के साथ-साथ आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होंगे, तो आपको NEET काफ़ी ईजी लगने वाला है और आप क्रैक भी इसको कर पाओगे। ठीक, तो ये हो गया सेकंड पॉइंट। बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। तो थर्ड है फाइंड हेल्प एंड मेंटरशिप। तो आपको गाइडेंस अच्छी मिलनी चाहिए। आपको नहीं पता कि कैसे डॉक्टर बनते हैं, कैसे क्या-क्या होता है, क्या subjects इंपॉर्टेंट है, तभी आप ये वीडियो देख रहे हो। लेकिन ये वीडियो अकेली नहीं है, समझाने के लिए, आपको समझने के लिए अभी काफ़ी कुछ बाकी है। तो आप गाइडेंस ले सकते हो, मेंटरशिप ले सकते हो। किससे लोगे?
आप अपने पेरेंट्स से पूछो, जो आपके सीनियर्स हैं उनसे पूछो, अपने टीचर से पूछो, काउंसलर से पूछो। और अगर आप नहीं पूछ सकते तो सारी नॉलेज यूट्यूब पे है, तो आप यूट्यूब पे सर्च करो कि कैसे डॉक्टर बनते हैं, कैसे एडमिशन होता है, बेस्ट कॉलेज कौन से हैं, इन सब के बारे में जान सकते हो। जब आप इन सब चीज़ों से जुड़ोगे और जो दिमाग में चलेगा, जो सबकॉन्शियस माइंड में होगा, वो आप उसको अचीव भी कर पाओगे। ठीक है, तो काफ़ी सारी वीडियो हमने ऑलरेडी बना रखी हैं अबाउट NEET preparation, तो आप ज़रूर उनको चेक करना और इसके बारे में जितना हो सके उतना सीखने की कोशिश करना कि क्या आखिर ये होता है, कैसे आप प्रिपेयर कर सकते हो, क्या चीज़ आपके लिए बेस्ट है। उसके बाद हम बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की, तो फोर्थ पॉइंट भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको आपको ज़रूर करना चाहिए, वो है attempt in other competitive exam. जो आपके दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करो, जैसे कि एन एस ओ यानी कि नेशनल साइंस ओलंपियाड, इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो, या फिर आप I M O international maths olympiad, इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। इसके अलावा और भी एग्जाम्स हैं लाइक एन टी एस ई, ये भी एक एग्ज़ाम है, इसमें प्रिपेयर कर सकते हो। और इसके अलावा आपको एंथे एग्ज़ाम मिलेगा, आपको अलग-अलग कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के अलग-अलग एग्ज़ाम लेंगे, भले ही एडमिशन मत लो बट एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट करो, इससे आपको एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट मिलेगा, खुद को चेक कर पाओगे कि आपको कितना आता है। तो ज़रूर ट्राई करना, जस्ट फॉर फन ट्राई करो और ये चेक करो कि आपको कितना आता है, तो इससे आपको मज़ा भी आएगा और आप नए-नए लोगों से मिलोगे और नया एक्सपीरियंस भी आपको होगा। ठीक है, तो ये हो गए चार इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ज़रूर फॉलो करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कुछ स्पेशल पॉइंट्स के बारे में, स्पेशल टिप्स के बारे में। तो पहली टिप, स्टडी डेली, रोज़ पढ़ने की हैबिट डालो, कम से कम एक या दो घंटा पढ़ो, ये मिनिमम है। आप रोज़ इतना पढ़ो, इससे ज़्यादा पढ़ सकते हो जितना आप पढ़ना चाहो, लेकिन एटलीस्ट टू आवर्स तो डेली पढ़ो। वो आपके हो सकता है कोचिंग आवर्स हो या फिर आपकी सेल्फ स्टडी हो, बट ये एक हैबिट आपको होनी चाहिए। अगर आपकी पढ़ने की हैबिट नहीं है तो आप कैसे आगे चल के इलेवेंथ ट्वेल्थ में वो हैबिट डेवलप करोगे। बेहतर यही है कि आप अभी से ही अपनी हैबिट डेवलप करते हुए चलें ताकि आपको आगे प्रॉब्लम ना हो, आपकी ऑलरेडी स्टडी हैबिट डेवलप हो चुकी हो। उसके बाद हम बात करते हैं सेकेंड स्पेशल टिप की, वो है डोंट डू रट्टा। आपको रट्टा नहीं मारना है, try to understand the concept. आपको कॉन्सेप्ट समझना है, क्योंकि आप फिजिक्स Chemistry बायो पढ़ रहे हो तो ये सब्जेक्ट रट्टा मारने के नहीं है। आप रट्टा मार के इसमें पास हो सकते हो, लेकिन आप रट्टा मार के NEET क्रैक नहीं कर सकते। तो आपको क्या करना है, आपको कॉन्सेप्ट को समझना है और उसको अप्लाई करना है, उस, उस कॉन्सेप्ट से बेस्ड न्यूमेरिकल करने हैं ताकि आप उस कॉन्सेप्ट को समझ पाओ, आपकी फाउंडेशन स्ट्रांग हो और तभी आप उस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में कर भी पाओगे। Third point, work on your calculation. आपको अपनी कैलकुलेशन पे वर्क करना है कि आप कितना फास्ट कैलकुलेट कर पा रहे हो। जितना फास्ट कैलकुलेट करोगे एक्यूरेसी के साथ, उतने ही आपकी स्किल्स अच्छी रहेंगी मैथ्स में। और मैथ्स में स्किल्स अच्छी होने का मतलब है कि आपकी फिजिक्स अच्छी हो जाएगी, आप उतना ही फास्ट डेरिवेशंस न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाओगे। और जब इसमें आपकी अच्छी कमांड हो जाएगी तो आप जो फिजिक्स का पार्ट होता है आपका NEET में, उसको भी अच्छे से कर ही पाओगे।
देन है fourth point, improve your writing skills. Writing skills के अंदर सिर्फ इतना नहीं आता कि आपकी राइटिंग अच्छी हो, उसमें ये भी आता है कि आप कितने अच्छे से टॉपिक को लिख पा रहे हो, क्या आपके वर्ड्स हैं, क्या आपके सेंटेंसेस हैं। तो ये आपकी स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। ये स्किल कैसे डेवलप कर सकते हो, ये आप याद करके, जैसे आप क्वेश्चन आंसर याद करोगे उसको याद करके लिख कर देखोगे तो आपकी ये स्किल्स अपने आप डेवलप हो जाएगी। आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे एक आंसर को लिखा जाता है, क्योंकि आप अदर बुक्स में पढ़ोगे डेफिनेशंस को तो आप समझोगे कि कैसे राइटर लिख रहा है, और उसको ट्राई भी करोगे तो आप अपने आप समझ जाओगे कि कैसे लिखा जाता है। और राइटिंग स्किल्स काम में आती है कि आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी होने से आपकी ड्राइंग भी अच्छी हो जाती है। तो जब आपकी ड्राइंग अच्छी हो जाएगी तो आपकी बायो में काफ़ी हेल्प होगी, क्योंकि उसमें आपको काफ़ी डायग्राम्स बनाने पड़ते हैं और डायग्राम्स के थ्रू ही आप बेटर समझ पाते हैं। तो ये आपको ज़रूर करना है कि आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी हों, आपकी राइटिंग नीट और क्लीन हो, ये आपको ज़रूर ध्यान देना है। बट इस मोटिवेशन में मत रहना कि डॉक्टर्स की राइटिंग अच्छी नहीं होती है तो मैं भी अच्छी नहीं बनाऊंगा। आपको चाहिए कि आप अच्छी राइटिंग बनाएं, तभी आप अच्छे से पढ़कर अच्छे से एग्ज़ाम क्रैक भी कर पाओगे। तो ये थी आज की वीडियो, तो होप आपको ये समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो ताकि मैं उस पर वीडियो बना पाऊँ। तो मिलता है आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.